Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada एक मरतबा फिर मगरबी मुल्कों के लिए सलामती कौंसिल को एक मखसूस नशिस्त हासिल करने में कामयाब ना हो सका। मॉन्ट्रियल की शहरी हुकूमत छः माह की माशी बहाली के मंसूबे में 22 मिलियन डॉलर खर्च करेगी। Canadian पार्लियामेंट की जानिब से नस्ली इम्तियाज़ को रोकने के लिए अहम इकदाम का मुतालबा कर दिया। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में बतदरीज कमी आ रही है। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद निन्यानवे हज़ार आठ सौ तिरपन हो गई है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद चौरासी लाख छः हज़ार बासठ तक पहुँच गई, जबकि इससे हलाकतें चार लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ चौरासी हो गईं। डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा इलेक्शन में फ़तह यकीनी बनाने के लिए चीन से मदद मांगी थी। जॉन बोल्टन ने अपनी नई किताब में अहम इंकशाफ कर दिए। डेक्सामीथाजोन के इस्तेमाल पर आलमी इदारा सेहत का रद्द अमल आ गया। दवा शदीद कोरोना मरीजों पर असर ज़ाहिर करती है। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि Canadian अपने सेल फोन्स में एक नई ऐप डाउनलोड करेंगे, जिसके ज़रिए उन्हें किसी भी कोरोना वायरस से मुतासरा शख्स से मुलाकात का मालूम हो जाएगा। ट्रूडो का कहना था कि ये Canadian का एक इनफरादी फैसला होगा कि वो इस ऐप को डाउनलोड करें या नहीं, ताहम जितने ज़्यादा लोगों के पास ये ऐप होगी इसका असर उतना ही ज़्यादा होगा।
Now, I want to stress that this app will be completely voluntary. It'll be up to individual Canadians to decide whether to download the app or not. But the app will be most effective when as many people as possible have it. Here's how it's going to work.
वफाकी हुकूमत की जानिब से जारी प्रेस रिलीज में बताया गया है कि इस टेक्नोलॉजी के जरिए जिसका भी कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आएगा वो अपनी मालूमात ऐप पर अपलोड करेगा, जिसे कोविड अलर्ट का नाम दिया गया है। ट्रूडो का कहना था कि ये नई ऐप बिल्कुल रजाकाराना है और वफाकी प्राइवेसी कमिश्नर इसकी निगरानी कर रहे हैं।
If you test positive for COVID-19, a healthcare professional will help you upload your status anonymously to a national network. Other users who have the app and have been in proximity to you will then be alerted that they've been exposed to someone who's tested positive. The notification will encourage them to reach out to their local public health authorities.
Thank you, everyone.
कनाडा एक मरतबा फिर मगरबी मुल्कों के लिए सलामती कौंसिल की मखसूस नशिस्त हासिल करने में कामयाब ना हो सका। कनाडा इस नशिस्त के हुसूल के लिए दूसरी बार नाकाम हुआ है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा एक मरतबा फिर मगरबी मुल्कों के लिए सलामती कौंसिल की मखसूस नशिस्त हासिल करने में कामयाब न हो सका। कनाडा इस नशिस्त के हुसूल के लिए दूसरी बार नाकाम हुआ है। इससे कबल 2010 में भी कनाडा मज़कूरा नशिस्त हासिल करने में नाकाम रहा था। जनरल असम्बली के अरकान ने कनाडा के मुकाबले में पुर्तगाल का इंतखाब किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सिक्योरिटी काउंसिल की रुकनियत हासिल करने के लिए भारी सरमायाकारी भी की थी। ताहम इस कोशिश में नाकामी पर उन्हें सियासी नुकसान का खदशा है। जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि कनाडा दुनिया को पुरअमन बनाने के लिए अपना अहम किरदार और तआवुन जारी रखेगा। कनाडा मगरबी ममालिक की सीट हासिल करने के लिए काफ़ी देर से कोशिश में था, लेकिन उसे नॉर्वे और आयरलैंड के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा है, जो कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के लिए एक धचके से कम नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने इंडिया समेत मैक्सिको, आयरलैंड और नॉर्वे को 2020-2021 के लिए सलामती कौंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन मुंतखब कर लिया है। मुंतखब होने वाले ममालिक को जीत के लिए कास्ट किए गए वोट्स में से दो तिहाई अक्सरियत दरकार थी। कोरोना वायरस की वजह से जनरल असम्बली की कार्रवाई वर्चुअल होती रही है, लेकिन फ्रॉड और धांधली से बचने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग नहीं करवाई गई। इसके बजाय ये वोटिंग एक सौ तिरानवे ममालिक के नुमाइंदगान ने दिन के मुख्तलिफ औकात में खुफिया राय शुमारी असम्बली हॉल में मुकम्मल की। जनरल असम्बली ने 2020-2021 के लिए सदर के तौर पर तुर्की के सिफारतकार वॉल्कन बोज़किर को मुंतखब किया है। आर्मीनिया, यूनान और कब्रस ने उसकी मुखालफत की थी।
मेयर वेलरी प्लांट का कहना था कि गुज़िश्ता चंद महीनों से ये एक मुश्किल सफ़र रहा है और ये मॉन्ट्रियल शहर की मईशत के लिए भी मुश्किल रहा है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल की शहरी हुकूमत छः माह के मुआशी बहाली के मंसूबे में बाईस मिलियन डॉलर खर्च करेगी। मेयर वेलरी प्लांट का कहना था कि गुज़िश्ता चंद महीनों से ये एक मुश्किल सफ़र रहा है और ये मॉन्ट्रियल शहर की मईशत के लिए भी मुश्किल रहा है। उनका कहना था कि वबाई बीमारी के असरात के हवाले से कुछ भी कहना कबल वक्त होगा। इंतज़ामिया काम करने के तरीकों पर नज़रसानी करेगी और शहर के लिए काम करने के लिए तरीकों के हवाले से दोबारा सोचेगी। उनका कहना था कि छः महीनों के लिए शहरी हुकूमत बाईस मिलियन डॉलर खर्च करेगी, जिसका मकसद कंपनियों, ख़ास तौर पर छोटे कारोबारों की मदद करना है, ताकि वो जिस्मानी फासले और प्लेक्सी ग्लास शील्ड्स की नई दुनिया में एडजस्ट कर सकें। उनका कहना था कि किसी भी शहर में इस नौइयत की सरमायाकारी की मिसाल नहीं मिलती।
सियाह फाम पार्लिमानी ग्रुप की जानिब से कहा गया है कि अमरीका में हालिया वाक़यात के बाद कनाडा में अब ये तस्लीम किया जा रहा है कि कनाडा में कुछ हद तक नस्ली इम्तियाज़ मौजूद है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
Canadian पार्लियामेंट के सियाह फाम अरकान के ग्रुप ने मुतालबा किया है कि तमाम सतह की हुकूमतें कनाडा में नस्ली इम्तियाज़ के वाक़यात में कमी के लिए इकदाम करें। ये दरख्वास्त सियाह फाम पार्लिमानी ग्रुप की जानिब से की गई है, जो 2015 में कायम किया गया था।
जिसमें तमाम जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले सियाफाम अरकान असम्बली और सेनेटर्स शामिल हैं। दरख्वास्त में कहा गया है कि हमारे मुआशरे से नस्ली इम्तियाज़ के वाक़यात ख़त्म करने के लिए सख्त इकदाम की ज़रूरत है और उसके लिए हर सतह की हुकूमतों को हालात तब्दील करने के लिए इकदाम करना होंगे। पार्लिमानी ग्रुप की जानिब से कहा गया है कि अमरीका में हालिया वाक़यात के बाद कनाडा में अब ये तस्लीम किया जा रहा है कि कनाडा में कुछ हद पर नस्ली इम्तियाज़ मौजूद है। इसके खात्मे के लिए ग्रुप की जानिब से इकदाम का एक सिलसिला तजवीज़ किया गया है। गुज़िश्ता माह अमरीका में सियाफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉइड की पुलिस के हाथों मौत के बाद होने वाले मुजाहरों की लहर के दौरान सियाफाम पार्लिमानी ग्रुप की जानिब से ये दरख्वास्त सामने आई है कि पार्लिमानी ग्रुप ने नस्ली इम्तियाज़ के खात्मे के लिए कनाडा में मुजाहरे करने वाले अफराद से इजहार तशक्कुर भी किया, क्योंकि ये अफराद इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि कनाडा में नस्ली इम्तियाज़ का मुकम्मल खात्मा किया जाए।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार दो सौ चौवन तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में बतदरीज कमी आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद निन्यानवे हज़ार आठ सौ तिरपन हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार दो सौ चौवन तक जा पहुँची है। क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। तहाँ वहाँ अब कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चौवन हज़ार दो सौ तिरसठ हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार दो सौ अट्ठानवे तक पहुँच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से बत्तीस हज़ार सात सौ चवालीस अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार पाँच सौ पचास है। अल्बर्टा में सात हज़ार पाँच सौ तीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ इक्यावन अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में सत्ताईस सौ पचहत्तर अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ अड़सठ है।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके ना सिर्फ मरीजों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि उससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का जोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं उसके केसेस और अमवात न होने के बराबर हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद चौरासी लाख छः हज़ार बासठ तक जा पहुँची है, जबकि उससे हलाकतें चार लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ चौरासी हो गईं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ इकतालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद बाईस लाख चौंतीस हज़ार चार सौ इकहत्तर हो चुकी है। भारत में भी कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और वो इस फहरिस्त में चौथे नंबर पर आ गया है।
भारत में कोरोना वायरस से बारह हज़ार दो सौ बासठ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि उससे मुतासरा मरीजों की तादाद तीन लाख सड़सठ हज़ार दो सौ चौंसठ हो गई। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद नौ हज़ार एक सौ पिचासी हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख पचानवे हज़ार इक्यावन हो गए। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार आठ सौ इकसठ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख बयासी हज़ार सात सौ सत्ताईस हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात एक हज़ार इक्यानवे रिपोर्ट हुई हैं, जबकि उसके मरीजों की तादाद एक लाख इकतालीस हज़ार दो सौ चौंतीस तक जा पहुंची है।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक मुशीर जॉन बोल्टन ने इंकशाफ किया है कि डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा इलेक्शन में फ़तह यकीनी बनाने के लिए चीन से मदद मांगी थी। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक मुशीर जॉन बोल्टन ने इंकशाफ किया है कि डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा इलेक्शन में फतह यकीनी बनाने के लिए चीन से मदद मांगी थी। इससे पहले सदर ट्रंप ने अक्सर मुख्तलिफ बयान दिया था, जिसमें इल्ज़ाम लगाया था कि चीन उन्हें हराना चाहता है। अमरीका की कौमी सलामती के साबिक और इंतहाई कदामत पसंद मुशीर जॉन बोल्टन ने ट्रंप के खिलाफ अपनी किताब में लिखा है कि सदर ट्रंप ने चीनी हम मनसब से पिछले बरस जून में जापान में मुलाकात के दौरान बातचीत का मौजू अचानक अमरीकी इंतखाबात की जानिब कर दिया था। जॉन बोल्टन ने कहा कि चीन की इक्तिसादी सलाहियतों की बात की और सदर शी से दरख्वास्त की कि वो गंदम और सोयाबीन समेत ज़रई अजनास ज़्यादा से ज़्यादा खरीद कर यकीनी बनाए। उन्होंने मजीद कहा कि ट्रंप के मुआवजे की तहकीकात में कई अहम और चुभते हुए सवालों पर बात होने से रह गई। ट्रंप ने मुजरमाना तहकीकात भी रुकवाने की कोशिश की थी और सियासी वजूहात के सबब कानून के नफाज से मुतालिक उमूर में मदाखलत की भी कोशिश की। वो इंसाफ की राह में हायल हो रहे थे जो नाकाबिल कबूल था। बोल्टन ने कहा कि सदर ट्रंप की मालूमात ये थी कि उन्हें पता नहीं था कि बरतानिया एटमी ताकत भी है या नहीं, और यक बार पूछा कि क्या फिनलैंड इस वक्त रूस का हिस्सा है। वो तो अमरीका को नेटो से निकालने पर तुल गए थे। उनका ये भी कहना था कि शुमाली कोरिया के सुप्रीम लीडर से सन 2018 में मुलाकात जारी थी तो वजीर खारजा माइक पॉम्पियो ने पर्ची पर लिखकर बोल्टन को दिया कि उसके दिमाग में गोबर भरा हुआ है। एक माह बाद ही पॉम्पियो ने सदर ट्रंप की शुमाली कोरिया पॉलिसी ये कहकर मुस्तरद कर दी कि उसमें कामयाबी का सिफर फीसद भी इम्कान नहीं। जॉन बोल्टन ने कहा कि ट्रंप के साथी पीठ पीछे उनकी नकलें उतारते थे। ट्रंप माहिरीन की बातें सुनने को तैयार न होते और स्टाफ को एक दूसरे से लड़ाना चाहते थे।
आलमी इदारे सेहत के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस ने कहा है कि डेक्सामिथासोन दवा शदीद कोरोना मरीजों पर असर जाहिर करती है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
आलमी इदारा सेहत के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस ने कहा है कि डेक्सामिथासोन दवा शदीद कोरोना मरीजों पर असर जाहिर करती है। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी इदारा सेहत के सरबराह डॉक्टर टेड्रोस ने डेक्सामेथासोन के बरतानिया से इब्तदाई आजमाइश के मुस्बत नताइज को खुश आइंद करार देते हुए कहा है कि ऑक्सीजन वेंटिलेटर के मरीजों में दवा से मौत की शरह को कम करते देखा गया है। डॉक्टर टेड्रोस ने कहा कि डेक्सामेथासोन ने सांस में तकलीफ न होने वाले मरीजों पर फ़ायदा नहीं दिखाया। दवा को सिर्फ करीबी क्लिनिकल निगरानी में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दूसरी जानिब माहिरीन का कहना है कि डेक्सामेथासोन उन्नीस सौ सत्तावन में ईजाद हुई और उन्नीस सौ साठ में उसका इस्तेमाल शुरू किया गया। डेक्सामेथासोन आलमी इदारा सेहत की ज़रूरी अद्वियात की लिस्ट में भी शामिल है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।